पुरी दुनिया को अपनी कॉमीडी से हसाने वाले कॉमेडियन और आक्टर है कृषणा अबिशेग यू तो कृषणा को उनके मामा गोविंदा की वज़े से भी खूग जाना जाता है आखर कृषणा की माँ गोविंदा की बहन्ज होथी लेकिन क्रिशना कभी भी उनकी मा का चहरा नहीं देख पाये थे बच्पन में ही क्रिशना की मा उन्हें छोड़ कर चल बसी थी कैंसर की वज़ा से क्रिशना के सिर से मा का साया उठ गया था मा के दुनिया से चले जाने का ये दर्ध क्रिशना ने खुद बाटा है दरसल हाल ही में कॉमेडियन कृष्णा अभिशेक आक्टर मनीश पॉल के पॉड़कास्ट शो में पहुंचे थे यहां कृष्णा ने अपनी जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसे खुलासे किये जिसके बारे में शायद ही लोगों को पता होगा मनीश के पॉड़कास्ट के वक्ट कृष्णा अपनी मा को याद करते हुए भावग भी हो गए नजाने कितने लोगों के चहरे पर हसी लाने वाले कृष्णा अभिशेक ने मा के निधन के बारे में मनीश को बताया उन्होंने बताया कि मेरी मा को यूटरूस के आंसर था मैंने उन्हें कभी नहीं देखा मेरा बचपन हमेशा मेरे पिता के साथ गुजरा कृष्णा ने बताया कि मैंने साल भर पहले अपनी मा को पहली बार लाइफ में देखा ये विडियो दूर दर्शन के एक शो के लिए बनाया गया था जिसमें मेरी नानी गाते हुए नजर आ रही थी और उनके साथ ही मेरी मा बैठी हुई थी जो उनके साथ का रही थी ये पहली बार था जब मैंने अपनी मा को लाइफ विडियो में देखा ये बोलते हुए क्रिशना रो पड़े क्रिशना ने आगे बताया कि मैं दो साल का था जब मा का निधन हुआ मेरी मा मामा गोविंदा को बहुत प्यार करती थी वो चाहती थी कि गोविंदा बड़ा स्टार बने कृष्णा ने बताया कि जब मा की डेथ हुई और उनकी बॉडी को उठाये गया तो उनके बिस्तर के नीचे से गोविंदा मामा की तस्वीर निकली थी वही मा के चले जाने के बाद कृष्णा अभिशेक को उनके पिता ने ही बड़ी जिम्मिदारी से समाला था कृष्णा ने बताया कि वो पिता के हाथों से बना खाना खाकर बड़े हुए हैं लेकिन उसके बाद उनके पिता को भी कैंसर हो गया था जिस वक्त कृष्णा अपना शो कर रहे थे तब ही उनके पिता भी चल बसे ये वक्त भी उनके लिए काफी मुश्किल रहा था इस interview के दोरान आक्टर की आँखों में कई बार आसुआ गए थे भले ही कृष्णा का इस समय मामा संग रिष्टा अच्छा नहीं चल रहा लेकिन इस podcast में उन्होंने गोविंदा की खूब तारीफ की उन्होंने गोविंदा की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने हमीशा मेरा सपोर्ट किया है मा की तरह वो मेरे ले खड़े रहे हाला कि प्रोफेशनली उन्होंने मेरी मदद का भी नहीं की क्योंकि वो चाहते थे कि मैं अपने दम पर स्ट्रगल करूँ वहीं ज़रान कृष्णा ने ये भी खुलासा किया कि उनके मामा गौविंदा ने कृष्णा अभिशेक के जन्म के लिए मनद मांगी थी जिसके बाद उनका जन्म हुआ, दस साल के बाद मैं पैदा हुआ था मनत पूरा करने के लिए जब मैं चार या पात साल का हुआ तो उन्होंने मुझे कंधे पर बैठा कर वैश्नो देवी के दर्शन करवाय थे इसी इंटिव्यू में कृष्णा ने ये भी कहा कि गोविंदा मामा मैं सच में आप से बहुत प्यार करता हूं और मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है मैं आपको हमेशा याद करता हूं उन्होंने कहा कि उन्हें लगता है कि गोविंदा भी उन्हें बहुत मिस करते हैं गोविंदा के भांजे कृष्णा अभिशेक और उनके भी जगड़ी की कबर कई सालों से सुर्ख्यों में है कृष्णा काई बार ऐसे बयान देते रहते हैं जिन से जाहिर होता है कि वो अपने मामों को बहुत मिस करते हैं हाला कि दोनों के बीच के अन्बन आपसी मद्भेद नहीं है बलकि एक दूसरे की बीवी की वज़ा से है जहां एक तरफ कृष्णा की बीवी आए दिन कुछ न कुछ गोविंदा के परिवार में बोलती है तो वहीं गोविंदा की बीवी सुनीता भी खूब पलटवार करती है ऐसे में देखना ये होगा कि मामा और भानजे के रिष्टे में आई दरार कब तक भड़ती है